हेलो फ्रेंड्स, असलाम लेकूम, वेलकम टू हैधर टेक, आज किस एपिसोड में मैं आपको दुनिया में मौझूद सबसे बड़ी मशीन के बारे में बताने जा रहा हूँ, so let's begin नमबर 6, ETF MT240, 200 दिसमबर 2014 में दुनिया का सबसे बड़ा डंस ट्रक लाँच किया था, लेकिन 2018 में ETF कंपनी ने इसका रिकॉर्ड भी तोड़ दिया, इन्होंने 2018 में MT240 ट्रक लाँच किया, जो दुनिया में आज तक बनाया गया सबसे बड़ा डंस ट्रक है, इस ट्रक ने इसका भी रिकार्ड तोड़ दिया, ये सिर्फ बड़े साइस का ही नहीं, बलकि इसका डिजाइन भी फ्यूचर वही कल जास अपनाया गया है, ये ट्रक पूरा आटोमेटिक है, इसका वज़न 870 टन है, और इससे पहले जो दुनिया का सबसे बड़ा ट्रक था, इसका वज 250 टन था, लेकिन ये लुक और फीचर के हिसाब से इससे बहुत डिवेल्प है, इसके अंदर और भी बहुत से फीचर्स मौजूद है, डिवेल्पर्स के मताबिक ये 25 वीसाद तक पुराने डंप्स ट्रक से कम फ्यूल खाता है, और इसकी परफॉरमस भी इससे कई गुना ज़्यदा बहतर है, इस पावरफुल वहीकल को एक वक्त में बहुत से इंजन से एक साथ पावर मिलती है, इसका डिसाइन ऐसा बनाया गया है, कि इसकी रिपेरिंग करना भी बहुत आसान होगी और इस पर खर्चा भी बहुत कम आएगा, ये ट्रक वाकिए में कमाल का है, नमबर फाइव, लीबर T284, दोसो दोसार चार में लीबर कमपनी ने इस जाइंट ट्रक को मैनिफेक्चर करना शुरू किया था, ये एक बहुत बड़ा डंप स्ट्रक है, जो के बड़े आफ रोड कंस्ट्रक्शन साइट के लिए डिवेल्प किया गया है, इसको सबसे पह इसका वजन लोड और अनलोड कर सकता है, और इसका पेलोड 360 से 400 टन है, इसका साइज हद से जदा बड़ा है, नॉर्मल इनसान तो इसे दे कर ही गवरा जाएगा, इस मॉंस्टर के अंदर 4000 होर्सपावर का पावरफुल डीजल इंजन लगाया गया है, इसको बड़े कंस्र मशीन के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इसे स्पेशली समंदर पर काम करने के लिए डीजाइन किया गया है, ये असल में एक एक्सकवेटर की तरह है, और ये दुनिया का सबसे बड़ा एक्सकवेटर है, इस शांतार मशीन को भी जर्मन कंपनी लीबर ने बना ये हाइडरॉलिक इंजिनरिंग के डिवेल्प तरीन प्रोजेक्ट्स में से एक है, और ये मशीन बिल्कुल परिफेक्टली काम करती है, इसे ऑपरेटर चन हैंडल्स और बटन की मदद से ऑपरेट कर सकता है, इसके अंदर पावरफुल डीजल इंजन लगाया गया है, जो दोसो अब जो मशीन में आपको दिखाने जा रहा हूँ, वो इस दुनिया की सबसे बड़ी खुदाईगी मशीन है, इसका वज़न 6100 टन है, इसके लावा इसका डायामेटर 55 फुट है, और इसकी लंबाई 324 फुट है, क्या आपने कभी 324 फुट लंबी मशीन देखी है, और इसने अपना काम बिलकुल परिफेक्टली किया, इसको इस्तमाल करने का तरीका बिलकुल सिंपल है, इस मशीन में 260 बड़े साइस के कटर लगे हैं, जो के हर तरह की सर्फिस को आसानी से काट देते हैं, काटने के बाद ये मशीन इस रेद, मटी और पत्थर को पीछे द दिखाया है, नमबर टू, मेहमत PTC-200DS, दोसो इस जाइंट क्रेन को एक डच कंपनी मेहमत ने बनाया है, ये कंपनी हैवी लिफ्टिंग वहिकल्स बनाती है, लेकिन PTC-200 इनकी सबसे बड़ी क्रेन्स में से एक है, इस क्रेन को हैवी लोड एक्विपमेंट की ट्रांसपोर और इनको इंस्टाल करने के लिए बनाया गया है, ये मशीन खास करके ऐसी जगापर भी एजिली काम कर सकती है, जहां स्पेस बहुत कम हो, ये एक विंग क्रेन है, जो कि 5000 टन से भी ज्यादा का वजन उठा सकती है, इसके लावा इसका साइज हद से ज्यादा लंबा है, जि किया जा सकता है, कंस्रक्शन साइड पर जितना साइज रिकॉाइड हो, इस हिसाब से इसे फिक्स किया जा सकता है, इस क्रेन का डायमेटर 131 फुट से भी ज्यादा है, और इसका वजन 6125 टन है, इस मशीन को सबसे पहले 2011 में आपरेशन में लाया गया था, इसका साइज वा कर सकती है, इसका डिजाइन बिल्कुल सिंपल है, और इसे ऑपरेट करना भी बहुत आसान है, और इसमें सबसे मज़िदार बात ये है, कि इस मशीन को ट्रांसपोर्ट करना भी बहुत आसान है, इसे फोल्ड करके किसी भी ट्रेलर पर आसानी से लोड किया जा सकता है, इसक जितनी देर चाहें इतना आप यूज़ कर सकते हैं इसका डिसाइन ऐसा बनाया गया है जिससे ये हैवी कंस्रुक्शन वर्क कर सकती है इसे एक शक्स अंदर बैठ कर आसानी से आपरेट कर सकता है ये वाके ही में जबरदस मशीन है दोस्तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और हैदर टेक को सबस्क्राइब करें ताकि आपको इसी तरह की वीडियो देखने को मिलती रहें